दोस्तोव ओपो की रैणाओ 8 सिरीस के स्मार्टफून काफी जल्दी इंडिया में लॉँच होने वाला है आज जो Duals, निकल कराएं कि ओपो रैणाओ 8 प्रो प्लस स्मार्टफून लॉँच होने वाला है तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो मा बने रहेगा इंट तक चलिए शुरू करते हैं आगर बढ़ने से पहले दोस्तों अगर अब ही तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करते ना बैल आइकन तबा देना ताकि मेरे वीडियो के साथ नोटिफिकेशन आपके पस पहुंच जाए जैसी मेरे वीडियो प्लोड करता हूँ बात करें इसी स्मार्टफोन के डिजाइन की तो दोस्तों कुछ ऐसा दिखने वाला है ओपो रेनो 8 प्रो स्मार्टफोन यहाँ पर आपको बैक साइड में काफी बड़ा सा कैमरा मॉडूल देखने के लिए मिलेगा टॉप लेफ्ट में जिसमें कि आपको तीन कैमरा के हाउसिंग देखने के लिए मिलेगी LED फ्लैस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी मेरे को काफी जादा पसंद आ है आप लोग के design कैसे लगा आप comment करके हैं हमें बता सकते हैं एंड यह smartphone 7.3 mm थिक होगा and 183 gram इस smartphone का weight होगा ओपागा smartphone है तो हलका होगा और पतला होगा आपको stylish सी look निकाल कर देगा बात करें इस smartphone की build quality तो यहाँ आपको glass back देखने के लिए मिलेगा and aluminium का frame आपको इस smartphone में देखने के लिए मिलेगा तो इस smartphone की build quality है वो कफी तगली होने वाली है flexure level की build quality आपको इस smartphone में देखने के लिए मिलेगी बात करें इस स्मार्टफोन की डिस्पेलेगी तो यहाँ पे आपको 6.7 इंचेस की Full HD Plus वाली AMOLED डिस्पेले देखने के लिए मिलेगी जिसमें कि आपको 120Hz का refresh rate देखने के लिए मिलेगा 950 इनिट्स की peak brightness यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगी 10bit colors यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगी 29.9 का expect ratio होगा 394 BPI की pixel density होगी and Corning Gorilla Glass 5 का production आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगा तो overall जो इस स्मार्टफोन का display वो काफी तकड़ा होने वाला है क्योंकि AMOLED का panel high refresh rate के साथ में आने वाला है content consuming agitate and certification मिल जाएगा and Corning Gorilla Glass के layer भी यहाँ पे आपको मिल जाएगी production के लिए तो display के मामले में आपको इस स्मार्टफोन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली बात करें cameras की तो यहाँ आपको Mary silicon X power triple rear camera setup देखने के लिए मिलेंगे जिसमें के आपको 50 megapixel का main camera देखने के लिए मिलेगा जो कि होगा Sony का IMX 766 sensor 8 megapixel का ultra wide angle lens यहाँ आपको देखने के लिए मिलेगा and 2 megapixel का macro lens भी यहाँ आपको देखने के लिए मिलेगा तो rear side के जो cameras है वो काफी तगड़े होने वाले है यहाँ आपको ब्रेंडिंग देखने के लिए मिलेगी and Sony का sensor देखने के लिए मिलेगा तो जो cameras rear side से होने वाले है काफी तगड़े देखने के लिए मिलने वाले है बात करें selfies की तो यहाँ आपको 32 megapixel का center panchol वाला selfie camera देखने के लिए मिलेगा 8100 max chipset देखने के लिए मिलेगा जो कि एक 5G chipset 5 NM architecture पर बना हुआ है यहाँ आपको GPU भी काफी अच्छा देखने के लिए मिलता है तो gaming performance यहाँ आपको चिनिकाल कर देखा day to day user में भी कोई दिक्कत ने आगी power efficient होगा तो overall जो इसे smartphone की performance है वो आपको काफी तगडी देखने के लिए मिलेगी यहाँ आपको 8GB-12GB LPDDR5 RAM देखने के लिए मिलेगी and 128GB-256GB UFS 3.1 storage आपको इसे smartphone में देखने के लिए मिलेगा तो RAM और storage के मामने में भी आपको इसे smartphone में कोई करने आने वाली बात कर रहे बैटरी की तो यहाँ आपको 4500Ah की बैटरी देखने के लिए मिलेगी जो कि यह काफी अच्छा size है and यहाँ आपको 80W की Superbook charging भी इसे smartphone में देखने के लिए मिलेगी जो कि काफी fast होने वाली है 1-100% in just 31 minutes चार्ज कर देगी आपके smartphone को तो यहाँ आपको बैटरी भी अच्छी देखने के लिए मिलती है charging speed भी fast है तो बैटरी और चार्ज के मामले में भी आपको इसे smartphone में कोई दिक्कत नहीं आने वाली बात कर रहें operating system की तो दोस्तो यहाँ आपको color OS 12.1 देखने के लिए मिलेगा जो कि Android 12 पर बेज़ड होगा जियां दोस्तो आपको इसे smartphone में Android 12 out of the box देखने के लिए मिलने वाला है बात कर रहें connectivity की तो यहाँ आपको 5G का support देखने के लिए मिलेगा Dual 4G Volt होगा, Wi-Fi 6 होगा, Bluetooth 5.2 होगा, GPS का support होगा और दोस्तो NFC का support भी आपको इसे smartphone में देखने के लिए मिलेगा तो overall connectivity के मामले में आपको इसे smartphone में सारे options देखने के लिए मिलेगे बात करें security की तो यहाँ आपको face unlock के साथ में in display fingerprint scanner देखने के लिए मिलेगा बात करें ports and buttons की तो यहाँ आपको USB Tab C charging port देखने के लिए मिलेगा power runner button होगा and दोस्तो volume rocker button भी आपको इस smartphone में देखने के लिए मिलेगा बात करें इस smartphone के color variants की तो दोस्तो इस smartphone आपको इंडिया में 3 color variants में देखने के लिए मिल सकता है black, silver and mint color में बात करें इस smartphone के Indian price की तो दोस्तो लीक्स की माने तो इस smartphone आपको इंडिया में 40-45 जाओ रुपए के price में देखने के लिए मिलेगा एंड दोस्तो अगर smartphone इस price point पे इंडिया में launch होता है तो काफी तगड़ा smartphone होने वाले performance आपको तगड़ी मिल जाएगी एंड दोस्तो यहाँ पे आपको इस smartphone के जो camera हो तो next level के देखने के मिलेंगे एंड यह इस smartphone का display भी काफी अच्छा है overall जो इस smartphone के specifications है वो 40-45 जाओ रुपए को define करते हैं एंड दोस्तो अगर smartphone इस price point पे इंडिया में launch होता है तो अगर आपको इस smartphone को buy करना है तो आपको अगले मेने तक का wait करना पड़ेगा जी हाँ तोस्तो यही थी कुछ बात है जो हम आपको OPPO Reno 8 Pro 5G स्मार्टफोन के बारे में बता आना चाहता था आज की वीडियो के लिए इतना ही वीडियो पस्दाना तो वीडियो को like करना चैनल को subscribe करते देना और मैं आपसे मिलता हूं next वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय वारत